हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में Biology के very most important question discuss करेंगे, जिसके थ्रू आप nursing paramedical pharmacy 2020 entrance exam qualify करके उसके कोर्स आप लोग कर सकें। तो स्टूडेंट, अभी 27 सितंबर को ही GSVM मेडिकल कॉलेज में नर्सिंग का एग्ज़ाम है, नर्सिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम है, जिसके द्वारा आप क्वालिफाई करके गवर्नमेंट कॉलेज से आप Bsc nursing करेंगे। तो इस एग्ज़ाम के लिए आप लोग को Biology के 100 क्वेश्चन हम कराएंगे, उसमें से आपको 10 से 10 क्वेश्चन लगभग आ ही सकता है और आने का चांस भी रहेगा। तो स्टूडेंट, ये सभी वीडियो आप लोग के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए हैं, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट, चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर 101 डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है this is not a star not a stop codon. तो स्टॉप कोडान तीन होते हैं। स्टॉप कोडान को टर्मिनेटर कोडान भी कहते हैं, T E R T E R M I N A T O R, terminator codon भी कहते हैं। तो स्टॉप कोडान को टर्मिनेटर कोडान कहते हैं। कौन कौन टर्मिनेटर कोडान होते हैं? उआ, उगा, उग। एक ट्रिक देख लीजिए, उआ उआ लिख लीजिए, फिर उगा लिख लीजिए और उग लिख लीजिए, यू ए जी। ये क्या होते हैं? स्टॉप कोडान होते हैं, टर्मिनेटर कोडान होते हैं। अब देखना है उआ, उगा, उग को छोड़ के कौन सा इसमें दिया गया है, तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें सी यू जी दिया गया है जो कि स्टॉप कोडान नहीं होता, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन आप लोग यहीं पे और नोट डाउन कर लीजिए, कहता है कौन सा कौन सा कोडान है जिसका फंक्शन क्या होता है। ए यू जी एक कोडान होता है, उसका फंक्शन डबल डबल फंक्शन होता है, कोड फॉर मिथियोनिन को भी कोड करता है और इसी को क्या कहते हैं, इनिशिएटर कोडान, जो प्रोटीन सिंथेसिस के लिए इनिशिएट करती है। तो इनिशिएटर कोडान कौन सी होती है? ए यू जी। ये भी आप लोग याद कर लीजिए, इसका डुअल फंक्शन होता है। Next question number question number 102 number question, क्या क्वेश्चन क्या कह रहा है? 102 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये वेजिटेटिव प्रोपागेल्स इन एंजियोस्पर्म के जो दिए गए हैं, वेजिटेटिव प्रोपागेल्स इन एंजियोस्पर्म के दिए गए हैं, वाटर हाइसिंथ दिया गया है, ब्रायोफिलम और अगेव और जिंजर दिया गया है। तो इसको हम लोग को मिलाना है। तो ये देख लीजिए वाटर हाइसिंथ क्या होता है। वाटर हाइसिंथ जो होता है ये ऑफसेट होती है। Water hyacinth free floating hydro exotic होती है, फ्री फ्लोटिंग प्लांट होती है। तो वाटर हाइसिंथ को किससे मिलाएंगे? ऑफसेट से मिलाएंगे। फर्स्ट फर्स्ट को बी से मिलाएंगे। ब्रायोफिलम क्या होता है? तो ब्रायोफिलम जो होता है लीफ बड्स ऑफ ब्रायोफिलम, ऐसे देख लीजिए लीफ बड्स ऑफ ब्रायोफिलम कहाँ पे आप मिलाएंगे? लीफ बड्स। ब्रायोफिलम जो होती है लीफ बड्स ऑफ ब्रायोफिलम। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो लीफ बड्स ऑफ ब्रायोफिलम होती है इसमें एडवांटिशियस बड निकलती है। तो और सी देखते हैं अगेव। अगेव क्या होती है? अगेव जो होती है बल्बिल ऑफ अगेव, अगेव क्या होती है? तो अगेव ये लिलियसी फैमिली की होती है, एक प्लांट होता है अगेव, तो बल्बिल मिलाएंगे, अगेव ऑफ बल्बिल, तो ऑप्शन नंबर थर्ड को मिलाएंगे फर्स्ट से। और जिंजर क्या होता है? राइजोम ऑफ जिंजर, तो ऑप्शन नंबर कहाँ से मिलाएंगे? फोर्थ को मिलाएंगे सी से। राइजोम, एक क्वेश्चन ये भी पूछता है कि राइजोम जो होता है, ये जिंजर जो होता है अदरक होता है, इसमें कौन सी रूट पाई जाती है? तो जिंजर अदरक में पाई जाती है, एडवांटिशियस रूट पाई जाती है, A D E V E N T I T I O U S, adventitious R double O T, adventitious root पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अब आप लोग मिला लीजिए कौन सा ऑप्शन आप लोग का सही हो जाएगा। 102 का फर्स्ट ऑप्शन हम लोग मिलाएंगे तो करेक्ट आएगा। ये देख लीजिए फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 103 नंबर क्वेश्चन, निम्न match the following and identify the correct option, निम्न में मिलाएं और सही विकल्प पहचानिए। 103 नंबर का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन एक बार पूछा भी गया था। ये इवोल्यूशन, इवोल्यूशन चैप्टर से क्वेश्चन, इवोल्यूशन से क्वेश्चन लिया गया है। तो इसमें देख लीजिए क्या दिया गया है। इसमें जो एक होता है इरा होता है, एक, एक आर्डर होता है, एक इरा होता है, एक पीरियड। तो इसमें पीरियड दिए गए हैं, ये पीरियड दिया गया है और ये प्लांट सब दिए गए हैं। प्रोजिम्नोस्पर्म, थ्रोसिड जो होता है एनिमल होता है, थीकोडांट और जेंटल्स भी प्लांट होते हैं। तो किस पीरियड में किसका ओरिजिन हुई थी सबसे अधिक, तो ये दिया गया। तो क्रिटेशियस, क्रिटेशियस क्या होती है? क्रिटेशियस जो होती है मीजोजोइक इरा की क्रिटेशियस पीरियड होती है, जिसमें जिनेटल, जिंटल क्या होते हैं? जिंटल जो होता है ये जीनस होता है किसका? जिम्नोस्पर्म का। तो इसका डेवलप कहाँ पे होता है? क्रिटेशियस पीरियड में जो जेंटल होते हैं इसका डेवलपमेंट हुआ था, डेवलप हुआ था, सबसे अधिक हुआ था। तो ज-, तो क्रिटेशियस से क्या आपको मिलाएंगे? डी ऑप्शन मिलाएंगे क्रिटेशियस। और ट्राइसिक क्या होता है? ट्राइसिक जो मीजोजोइक इरा है, मीजोजोइक इरा का पीरियड जो होता है ट्राइसिक होता है। ट्राइसिक में क्या हुआ था? तो ट्राइसिक में जो हुआ था ये देख लीजिए क्या हुआ था ट्राइसिक में। ट्राइसिक में थ्रेप्सिड हुआ था, थीकोडांट या जेंटल या प्रोजिम्नोस्पर्म। तो ट्राइसिक में आया था क्या? ऑप्शन नंबर 103 का ऑप्शन नंबर जो था ये ऑप्शन नंबर बी सही था। तो बी का जो सेकंड ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो थीकोडांट, थीकोडांट इसमें आए थे ट्राइसिक पीरियड में, थीकोडांट आए थे। थीकोडांट क्या थे? थीकोडांट वो जिसमें जिसके दांत जो होते हैं गड्ढे में धंसे होते हैं। थर्ड ऑप्शन डिवोनियन दे रहा है, थर्ड डिवोनियन दे रहा है। डिवोनियन में क्या होता? प्रोजिम्नोस्पर्म बहुत तेज़ी से डेवलप हुआ था, प्रोजिम्नोस्पर्म। पैलियो, पैलियो जो पैलियोजोइक इरा का जो पीरियड होता है और डिवोनियन होता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें क्या मिलाएंगे? इसमें प्रोजिम्नोस्पर्म मिलाएंगे। जो प्रोजिम्नोस्पर्म होता है वो डिवोनियन पीरियड में सबसे अधिक डेवलप हुआ था। जुरासिक क्या होता है? तो जुरासिक पीरियड मीजोजोइक इरा का जुरासिक पीरियड होता है। इसमें जो होते हैं, इसमें क्या, इसको क्या यहाँ से मिलाएंगे? थ्रेप्सिड मिलाएंगे। थ्रेप्सिड क्या होता है? ऑप्शन नंबर बी को मिलाएंगे, जुरासिक को मिलाएंगे थ्रेप्सिड। जुरासिक पीरियड में क्या होता है, थ्रेप्सिड जो होता है ये वेरी स्मॉल एनिमल्स होते हैं, जैसे रेप्टाइल्स और सालामेंडर होते हैं। ये किस में होते हैं, जुरासिक पीरियड में, जुरासिक में, जुरासिक इरा में डोमिनेंट होते हैं। तो ऐसे ही ट्राइसिक स्मॉल एनिमल होते, होते हैं जो किस में आएंगे, थीको ये किस में आएंगे, जुरासिक में आएंगे, थ्रेप्सिड आएंगे। तो ऑप्शन नंबर 103 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, आप लोग ये करेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 104 नंबर क्वेश्चन कह रहा है identify the true and false statement, सत्य और गलत कथन को हम लोग को पहचान पहचानना है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और पूछा भी गया है। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, ये क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा क्या क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि फर्स्ट ऑप्शन हम लोग देखते हैं antibody produce against allergens are IgA. ये देख लीजिए यहाँ पे आईजीए दे, दे दिया है, यहाँ पे क्या देना चाहिए था, आईजीई देना चाहिए जो कि एलर्जी के लिए होती है। तो ये ऑप्शन तो फॉल्स हो जाएगा, गलत हो जाएगा। B option difficulty in breathing in symptoms of allergy, B option तो सही है, जब आपको एलर्जी होती है तो आप लोग को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो ये तो सही है। सी ऑप्शन देख लेते हैं, drugs like antihistamine reduce the symptoms of allergy, सही बात है। एंटीहिस्टामाइन जो ड्रग होती है ये एलर्जी के लिए होती है, तो ये एलर्जी को कम करती है, तो ये भी ऑप्शन सही है। कौन से बी ऑप्शन सही है और सी ऑप्शन सही है। डी ऑप्शन देखते हैं, protected environment in early life prevent occurrence of allergy, कह रहा है प्रारंभिक जीवन में संरक्षित वातावरण जो होता है ये क्या करता है, संरक्षित वातावरण जो होती है एलर्जी की संभावना को रोकता है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये एकदम जब शुरू में होती है लाइफ तो एलर्जी एलर्जी के लिए काज करती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ए ए गलत है और डी गलत है, तो कौन सा ऑप्शन ए बी ट्रू है और सी डी फॉल्स, ये तो गलत है। कौन सा ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, 104 का नंबर का क्वेश्चन जो सी ऑप्शन हम लोग देखेंगे ए डी फॉल्स हो जाएगा और बी सी करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था स्टूडेंट, आप लोग इसको नोट डाउन भी कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105 नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सरल भी क्वेश्चन है। इसमें क्रॉप दिया गया है और क्या दिया गया है, वैरायटी। इसमें क्रॉप क्या क्या दिया गया है, क्रॉप जो दिया गया है, क्रॉप मीन्स फसल होती है, फसल को उसके विभिन्न नाम से मिलाएं और, और सही और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो ये क्वेश्चन फसल दिया गया है और वैरायटी दी गई है। तो ये देख लीजिए, फर्स्ट दिया गया है कली फ्लावर दिया गया है। कली फ्लावर को क्या कहते हैं, फूल गोभी कहते हैं, और इसको कली फ्लावर को पूसा शुभ्रा से आप मिलाइए। ये किसकी वैरायटी होती है, पूसा शुभ्रा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, फर्स्ट को मिलाएंगे बी से मिलाएंगे। चिल्ली क्या होती है, चिल्ली, चिल्ली को मिलाएंगे पूसा सदाबहार। अगर मिर्च खाएंगे तो सदाबहार हो जाएंगे, तो चिल्ली को मिलाएंगे पूसा सदाबहार। तो ऑप्शन देख लीजिए सदाबहार कहाँ पे है, सदाबहार डी ऑप्शन। तो सेकंड को डी से मिलाएंगे। ब्रेसिका, ब्रेसिका को आप प्रेसिका लिख लीजिए, ऐसे ट्रिक है प्रेसिका। प्रेसिका को क्या है, प्रे से प्रे से पूसा हो जाएगा और सी से शुभ्रा स्वर्णिम हो जाएगी। तो आप प्रेसिका को किससे मिलाएंगे? प्रेसिका देख लीजिए, ब्रेसिका, प्रेसिका, प्रेसिका को पूसा स्वर्णिम से मिलाइए, ब्रेसिका पूसा स्वर्णिम से मिलाइए। काउपिया, काउपिया काउ मीन्स गाय, पिया मतलब लब होता है, तो काउपिया मतलब कोमल गाय। ऐसे आप ट्रिक याद कर लीजिए, काउपिया पूसा कोमल, काउपिया पूसा कोमल। तो ऑप्शन नंबर सी से मिलाएंगे तो 105 का जो आंसर नंबर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। आप लोग मिला लीजिए और फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 106 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित कथनों के लिए सही विकल्प चुनिए। Given choose the correct option for the below given statement. ये तो एकदम सरल क्वेश्चन है और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है और ये बार बार पूछा भी जाता है। क्वेश्चन नंबर 106 का फर्स्ट ऑप्शन हम लोग देखते हैं, कह रहा है illegal introduction of Clarias gariepinus poses threat the indigenous catfish. हम लोग को करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, कह रहा है इलीगल मतलब गैर कानूनी अवैध तरीके से क्लेरियस गैरीपाइनस क्या थी? क्लेरियस गैरीपाइनस एक अफ्रीकन कैटफिश थी, अफ्रीकन कैटफिश थी जिसको इंट्रोड्यूस किया गया था कहाँ पे? समुद्र में। और वहाँ की कैटफिश जो रहती थी, वहाँ की कैटफिश जो कि वहाँ की इंडिजिनस स्थानीय कैटफिश थी, उनके लिए ये खतरा पैदा कर दे रही थी, उनको विलुप्त कर दी थी। क्लेरियस गैरीपाइनस अफ्रीकन कैटफिश थी और ये कैटफिश के लिए खतरा खतरा पैदा कर रही थी। तो option number first illegal introduce of Clarias gariepinus poses threat the indigenous catfish, तो फर्स्ट ऑप्शन तो सही है। बी ऑप्शन देखते हैं, कह रहा है passenger pigeon got extinction because of over exploitation, ये भी एकदम सही है। कह रहा है ओवर एक्सप्लॉयटेशन मीन्स क्या होता है, अगर आपको जितनी नीड होती है, नीड जब ग्रीड में चेंज हो जाती है, जब मान लीजिए नीड जितनी आवश्यकता है जब ग्रीड में चेंज हो जाएगा, G R double E D, greed means लालच होती है, जब हवस होती है, अगर आपकी आवश्यकता किस में चेंज हो जाती है, हवस में चेंज हो जाती है, तो क्या होने लगता है, पैसेंजर पिजन जो होते हैं वो एक्सटिंक्ट विलुप्त होने लगते हैं। तो इसका कारण क्या था? ओवर एक्सप्लॉयटेशन ही कारण था पैसेंजर पिजन के विलुप्त होने का। तो बी ऑप्शन भी सही है, बट जो ऑप्शन दिया गया सही करेंगे, ए और ए कह रहा ट्रू, बी फॉल्स, नहीं गलत हो जाएगा। Both A and B are false गलत हो जाएगा। C option both A and B are true, A और बी दोनों ट्रू हैं, एंड बी जो होता है not the correct explanation of A, तो ये तो सही है, बी तो सही है, बट ए का एक्सप्लेनेशन थोड़ी कर रहा है, ये तो दोनों वाक्य सिर्फ सही हैं दोनों, तो ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट हो जाएगा। Next question number, question number 107 number question, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है give one word for following and identify the correct option. हम लोग को निम्नलिखित के लिए एक शब्द दीजिए और सही विकल्प पहचानना है। तो ये देख लीजिए कितना ए बी सी डी, झूम कर ए दिया गया jhum cultivation, B algal bloom, C Eichhornia crassipes और बी बायोमैग्निफिकेशन। तो ये देखना एक वर्ड दिया गया इसके लिए क्या सही है। Excessive growth of planktonic algae के लिए आप लोग हम लोग क्या सही करेंगे, 107 नंबर का क्वेश्चन जो था इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, तो बी ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं। एल्गल ब्लू, एल्गल ब्लूम काज कर लेता है। अगर प्लैंकटॉनिक एल्गी की एक्सेस ग्रोथ हो जाती है तो एल्गल ब्लूम काज कर लेता है। Next B option floating plant with moist coloured flow, ये क्या कलर पोल्यूट करती है तो आइकर्निया ग्रेसीएप्स हो जाएगी, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगर सी देख लेते हैं, increase concentration of toxicant in successive trophic level, जो सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल होती है ज, जैसे मान लीजिए सी क्रमिक ट्रॉफिक स्तरों को विषाक्त पदार्थों की एकाग्रता में वृद्धि जब होती है, जैसे ट्रॉफिक लेवल होता है, एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में जब टॉक्सिकेंट इंक्रीज करते हैं तो ये क्या होती है, उसी को बायोमैग्निफिकेशन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 107 का स्टूडेंट ये बहुत बेस्ट कॉन्सेप्ट है, सी वाला देख लीजिए आप, C option increase in concentration of toxicant in successive trophic level में तो उसको कहते हैं बायोमैग्निफिकेशन कहते हैं। और डी क्या कह रहा है, cutting of forest tree and burning plant remains, उसको क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं jhum cultivation. Jhum cultivation option number B इसमें करेक्ट है। एल्गल ब्लूम हो जाएगा, Eichhornia crassipes, biomagnification, jhum cultivation. Jhum cultivation का मतलब होता है slash and burn agriculture. Means क्या होता है, अगर ये ये इसलिए किया जाता है, खेती करने के लिए किया जाता है झूम कल्टीवेशन। डिफॉरेस्टेशन किया जाता है, फॉरेस्ट एरिया को काट के जला दिया जाता है और उसमें खेती की जाती है, तो उसी को कहते हैं झूम कल्टीवेशन या slash S L A S L A S H slash and A N D slash and burn B U R N burn agriculture A G R I agri C U L T U R E agriculture कहते हैं। स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर कहते हैं किसको, झूम कल्टीवेशन को। तो ऑप्शन नंबर इसमें बीस सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर स्टूडेंट, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि identify the true and false statement. हमको हम लोग को देखना कौन इस कौन इस स्टेटमेंट में ट्रू है और कौन सा फॉल्स है, ये भी देखना है। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 108 नंबर वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम लोग को इसमें करेक्ट और इनकरेक्ट देखना है, ट्रू देखना है और फॉल्स कौन कौन से हैं इसमें। तो ये देख लीजिए, फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है इन प्लांट में the male gamete fusion with the egg cell produce zygote. अगर मेल प्लांट में मेल गैमीट फ्यूज करता है एग सेल से तो प्रोड्यूस करता है जाइगोट, जो कि ये भी क्वेश्चन पूछता है जाइगोट एन होता है कि टू एन होता है, तो जाइगोट जो होता है एन होता है और गैमीट जो होता है वो क्या होता है, गैमीट जो होता है एन होता है और जाइगोट टू एन होता है, डिप्लॉयड होता है और ये हैप्लॉयड होता है, एन होता है। तो स्टूडेंट बी ऑप्शन कह रहा है the fusion of polar nuclei and gamete is called triple fusion. Student जो ये जो बी ऑप्शन कह रहा है the fusion of polar nuclei, polar nuclei के स्थान पे कभी कभी देता है सेंट्रल सेल देता है, C E N T R A L central C E double L. कभी कभी सेंट्रल सेल देता है या कभी कभी पोलर न्यूक्लियाई देती है। सेंट्रल सेल क्या होती है? डिप्लॉयड होती है, टू एन होती है। तो अगर फ्यूजन ऑफ पोलर न्यूक्लियाई या सेंट्रल सेल एंड गैमीट्स के साथ फ्यूज कर जाती है तो उसी को ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं। स्टूडेंट ट्रिपल फ्यूजन क्या होता है? तो ट्रिपल फ्यूजन जो होता है गैमीट, मेल गैमीट जो होता है, male gametes, male gamete fuse कर जा, फ्यूज कर जाती है। ऐसे लिख लीजिए, मेल गैमीट का ये सिंबल होता है, male gametes plus central cell C E N T R A L central cell, central cell fuse करके टू, ये टू एन होती है सेंट्रल सेल। फिर उसके बाद ये दोनों मिलके क्या बनाती हैं? प्राइमरी, प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनाती हैं, पी ई एन बनाती हैं प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस। फिर प्राइमरी इंडोस्पर्म सेल बनाती हैं, पी ई सी बनाती हैं प्राइमरी इंडोस्पर्म सेल। इसके बाद इंडोस्पर्म बनाती हैं, इंडोस्पर्म बना लेंगी। और इंडोस्पर्म ये भी पूछता है इंडोस्पर्म कैसा होता है, तो ये ट्रिप्लॉइड इंडोस्पर्म होता है। ट्रिप्लॉइड मीन्स थ्री एन होता है। तो ये फिर ट्रिपल फ्यूजन करके ये सब बनाती हैं। तो नेक्स्ट को नेक्स्ट देख लीजिए, सी, सी ऑप्शन देखते हैं, endosperm is completely consumed by the embryo in coconut. ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये कह रहा है कि कोकोनट, कोकोनट क्या होती है? एल्ब्यूमिनस। स्टूडेंट मेरी एक, मेरी प्लेलिस्ट में एक एंड गेम सीरीज करके वीडियो बनी हुई है, लगभग बीस तीस वीडियो, वो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। वो शुरुआती में मैं बनाया था, लेकिन वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। वहाँ पे क्या एल्ब्यूमिनस सीड और नॉन एल्ब्यूमिनस सीड उस वहाँ पे डिस्कस किया गया। तो स्टूडेंट ये कह रहा है endosperm completed consume by the embryo in coconut. जो कोकोनट में कह रहा है कि इंडोस्पर्म जो होता है इसमें कम्प्लीटली यूज कर लिया जाता है अगर जब एम्ब्रियो डेवलपमेंट में, नहीं तो एल्ब्यूमिनस सीड में endosperm is not completely used of during embryo development, तो यूज नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा। और डी ऑप्शन कह रहा है endosperm persistent in mature seed of pea, कह रहा है इंडोस्पर्म बचा रह जाता है मैच्योर सीड में आप पी के। पी प्लांट, पी प्लांट किसका एग्जाम्पल है? तो नॉन एल्ब्यूमिनस है, नॉन, नॉन इंडोस्पर्मिक या इग्ज एल्ब्यूमिनस या नॉन एल्ब्यूमिनस। तो ये क्या है? पी है, जिसमें क्या इंडोस्पर्म जो होते हैं वो कम्प्लीटली कंज्यूम कर लिए जाते हैं, और ये कह रहा नहीं होगा तो ये गलत है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ए बी ट्रू है और सी डी फॉल्स है। Next question number student, this is the correct order of the male accessory duct moving from inside the testis to outside. इसमें टेस्टिस का क्या दिया गया है? इसमें टेस्टिस का इंटरनल डायग्राम दिया गया और इसमें हम लोग को जो रेटी जो टेस्टिस से निकल के डक्ट जाती हैं तो हम लोग का वो सीक्वेंस देखना है।
तो स्टूडेंट सीक्वेंस आप लोग देख लीजिए, रेटी टेस्टिस से निकल के कहाँ जाएंगी, रेटी टेस्टिस से जाएगी वासा इफरेंसिया, वासा इफरेंसिया से एपिडाइमिस, एपिडाइमिस से वास डिफरेंस। तो स्टूडेंट कौन सा ऑप्शन इसमें सही जो हो जाएगा, 109 नंबर में हम लोग कौन सा ऑप्शन देखेंगे सही होगा, आप लोग मिला भी लीजिए। और ये एकदम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर जगह क्वेश्चन ये पूछा जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी हम लोग देख लीजिए, rete testis, vasa efferentia, epididymis, vas deferens. कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि कौन सी डक्टलेस ग्लैंड होती है, तो वासा इफरेंसिया जो होती है, वासा इफरेंसिया ये वाली, ये डक्टलेस ग्लैंड होती है। कौन सी? वासा इफरेंसिया। तो कभी कभी ये भी क्वेश्चन पूछता है कौन टेम्परेरली स्पर्म को स्टोर करता है, तो वो एपिडाइमिस होती है, ये वाली एपिडाइमिस होती है। स्टूडेंट क्वेश्चन ये भी पूछा गया कि जो ग्लैंड होती है सेमिनल वेसिकल्स ग्लैंड होती है, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड होती है, यूरेथ्रल ग्लैंड होती है, ये सब क्या होती हैं। जैसे बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड ये पेयर्ड होती है, सेमिनल वेसिकल्स भी पेयर्ड होती है, बट पूछता है कौन सी ग्लैंड अनपेयर्ड होती है, तो वो होती है प्रोस्टेट ग्लैंड होती है, P R O S T A T E, prostate gland जो होती है ये सिंगल होती है, अनपेयर्ड होती है, U N P A I R E D unpaired होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा ही गया है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि कह रहा है these are not the characteristic of Down syndrome. इसमें से क्वेश्चन में पूछ रहा है कौन सा डाउन सिंड्रोम का लक्षण नहीं है, तो ये क्वेश्चन तो इम्पॉर्टेंट है। These are not be characteristic of Down syndrome, हम लोग ये क्वेश्चन आसानी से सही कर लेंगे। कह रहा है डाउन सिंड्रोम, तो गा-, फर्स्ट ऑप्शन गाइनकोमेस्टिया दे रहा है, बी ऑप्शन फॉरवर्ड टंग दे रहा है, मतलब फॉरवर्ड में मतलब कि फटी हुई, कटी हुई होती है, क्या जीभ कटी हुई होती हैं। और इसमें जो ऑप्शन नंबर सी दे रहा है, कह रहा है lack of secondary sexual characteristic हो जाती है, डाउन सिंड्रोम का ये कैरेक्टर होता है। और D option short stature with small round head, मतलब आप बौने रह जाएंगे और स्मॉल राउंड हेड हो जाएगा। तो जो गाइनकोमेस्टिया इसमें दिया गया है ये तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का लक्षण है, तो इसमें नॉट कैरेक्टर है, गाइनकोमेस्टिया डाउन सिंड्रोम का कैरेक्टर नहीं है। और इसमें देख लीजिए short stature with small round head, तो ये तो होता है, but C lack of secondary sexual character नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, ए और सी डाउन सिंड्रोम का लक्षण नहीं है, ए एंड सी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। ये जो डाउन सिंड्रोम होता है ये क्या होता है, ये additional copy of the chromosome number की वजह से डाउन सिंड्रोम हो जाता है। इसी को ट्राइसोमी सिंड्रोम भी कहते हैं, ट्राइसोमी हो जाता है। और इसमें क्या होता है, इसका लक्षण जो होता है इसमें अफेक्ट क्या क्या अफेक्ट होते हैं, short stature with small round head हो जाती है, फॉरवर्ड टंग हो जाती है, एंड पार्शियली ओपन माउथ, मा, मा, जो जो मुंह होता है वो आधा खुला रह जाता है, और जो पंजे होते हैं ब्रॉड हो जाते हैं, और इसके प्राम और फिजिकल साइकोमोटर और मेंटल जो होता है ये डेवलपमेंट इज रिटार्ड हो जाती है, डेवलपमेंट इसका मेंटल का रिटार्ड हो जा हो जाता है, मतलब कम हो जाता है। तो ये सब इसके फीचर थे, तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लीजिए, आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट कह रहा है। इसमें से कह रहा है कौन सा 111 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही है। तो 111 का ऑप्शन नंबर हम लोग देखेंगे। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है करेक्ट स्टेटमेंट देखना, 100 M L of blood it can deliver around 5 M L of C O two, five यहाँ नहीं होगा, यहाँ 4 M L of C O two होगा। तो नेक्स्ट बी बी देखेंगे, every hundred M L of blood can deliver around four M L of oxygen, four M L नहीं होगा, फाइव एम एल होगा। और C option there is no significant role of oxygen in regulation of respiratory rhythm, यही सी ऑप्शन ही सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत बार गलत होता है स्टूडेंट से, कहता है कि ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं होता है किसके, रिस्पायरेटरी रिदम को रेगुलेट करने में। सी ऑप्शन देख लीजिए, श्वसन लय को नियमित करने में ऑक्सीजन की कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं होती है। रिस्पायरेटरी रिदम को कौन कंट्रोल करता है, मेडुला ऑब्लांगेटा करता है, उसमें ऑक्सीजन का कोई भी सेंटर नहीं होता है, तो ये इसका ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं होता है। और डी ऑप्शन कह रहा है at the tissue site partial pressure of CO2 is high due to catabolic either result CO2 diffuse into the blood, तो ये तो सही है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, आइडेंटिफाई करेक्ट स्टेटमेंट हमको करना था, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। और डी ऑप्शन भी गलत है, इसमें कैटाबोलिक नहीं होती है, एनाबोलिक होती है, तो ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112 नंबर कह रहा है how many among the following is are correct. हम लोग को इसमें से क्या देखना है, करेक्ट स्टेटमेंट हम लोग को देखना है। कह रहा है फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है limbic system regulate sexual behaviour along with hypothalamus. 112 का फर्स्ट ये कह रहा है कि लिम्बिक सिस्टम जो होता है ये रेगुलेट करता है सेक्सुअल बिहेवियर को। बी बी ऑप्शन सेकंड कह रहा है thalamus is major coordinate centre for sensory and motor signalling. Third कह रहा है mid brain and hind brain form क्या करता है, ब्रेन स्टेम। ब्रेन स्टेम क्या, ब्रेन स्टेम क्या क्या मिलके बना होता है, mid brain and hind brain. और फोर्थ कह रहा है medulla oblongata control expiration and emotional reaction, ये गलत हो जाएगा। Fourth arachnoid is contact with the brain cells. तो 112 का जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। One two and three are correct है, वन सही है, टू सही है और थ्री जो होता है वो भी सही है, और फोर्थ गलत हो जाएगा और फाइव भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है आइडेंटिफाई द मिसमैच हम लोग को करना है। इसमें क्या दिया गया है, इसमें हम लोग देख लेंगे। ये थर्टीन और फोर्टीन और फिफ्टीन तीनों question very most important question है। क्वेश्चन नंबर 113 में एक ऐसा ही क्वेश्चन अभी हम डिस्कस किए थे, तो आप लोग ये देख लीजिए। कह रहा है आइडेंटिफाई द मिसमैच, कौन सा गलत मिलान किया गया है। तो हिमगिरी, हिमगिरी क्या होती है, ये वैरायटी होती है, व्हीट क्रॉप की वैरायटी होती है हिमगिरी। ये किस डिजीज़ के प्रति रेजिस्टेंस होती है, तो लीफ एंड स्टीव रस्ट और हिलबंट के, हिलबंट तो ऑप्शन सही दिया गया है, हिलबंट डिजीज एक होती है उसके प्रति रेजिस्टेंट होती है। बी कह रहा है ब्रेस्का, ब्रेस्का क्या है, ब्रेस्का एक क्रॉप है, फसल है, उसका वैरायटी जो हो पूसा स्वर्णिम होती है। आपको बताए थे ब्रेस्का प्रेस्का, आप लोग याद कर लीजिए।
प्रेसिका जब याद करेंगे तो आप जैसे ही प्रेसिका याद करेंगे आपको याद आएगा पूसा और स्वर्णिम प्रेसिका, तो ये भी सही है। और सी ऑप्शन काउपिया, काउपिया को क्या बोले थे? काउ, काउ मीन्स गाय, पिया, काउ गाय को सब अच्छा प्यार करते हैं, तो गाउ जो होती है वो कोमल पूसा होती है, तो पूसा कोमल। काउपिया एक लोबिया बीन होती है, दाल होती है, इसकी जो वैरायटी होती है वो पूसा कोमल होती है, तो ये भी सही है। चिल्ली क्या होती है? चिल्ली खाओगे सदाबहार हो जाओगे, और इसमें पूसा पूसा सोवानी दे रहा है। पूसा सोवानी किसकी वैरायटी होती है? पूसा सोवानी जो होती है ये किसकी वैरायटी होती है? पूसा सोवानी, तो पूसा सोवानी वैरायटी होती है ओखरा भिंडी की। पूसा सोवानी किसकी वैरायटी होती है? ओखरा भिंडी की। तो ये ऑप्शन नंबर डी ही सही हो जाएगा, जो कि गलत मिलान किया गया है। Next number question one forty number question कह रहा है which experiment proved that DNA is an chromosome and replicate semi conservatively. किस प्रयोग ने सिद्ध किया कि डीएनए गुणसूत्रों में होता है और अर्ध संरचनात्मक ढंग से प्रतिलिपित होता है? तो ये Griffith experiment first option, B option Taylor experiment, C option Hershey and Chase और डी ऑप्शन मी मैकलॉयड एंड मैकार्टी। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, टेलर एक्सपेरिमेंट इसी को कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी हम लोग करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 115 नंबर क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, और ये कह रहा है आइडेंटिफाई मिसमैच। हम लोग को क्या इसमें करना है? मिसमैच देखना है। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर, फर्स्ट एक ट्राइमेस्टर को कितना कहते हैं? तीन मंथ को फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहते हैं। अगर वन मंथ प्रेगनेंसी कंप्लीट हो जाती है तो एम्ब्रियो का हार्ट आप लोग सुन सकते हैं स्टेथोस्कोप से, और, और क्या हो जाता है, लिम्स एंड डिजिट बनने लगते हैं। तो यह फर्स्ट ऑप्शन तो सही है, सही मिलान है। बी ऑप्शन पार्चुरेशन, पार्चुरेशन क्या होती है? पार्चुरेशन मीन्स होता है ये क्या, चाइल्ड बर्थ, चाइल्ड बर्थ को पार्चुरेशन कहते हैं। चा, चाइल्ड बर्थ को पार्चुरेशन कहा जाता है। पार्चुरेशन मीन्स क्या होता है? डिलीवरी ऑफ द फीटस को पार्चुरेशन कहते हैं। सी ऑप्शन कोलेस्ट्रम दे रहा है, कोलेस्ट्रम क्या होता है? आईजीए होता है, और milk gland modified sweat gland होती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी ही सही हो जाएगा। जो पार्चुरेशन, पार्चुरेशन में क्या होता है? चाइल्ड बर्थ होना चाहिए था, बट प्रोलैक्टिन है। प्रोलैक्टिन तो लैक्टेशन के समय होता है। प्रोलैक्टिन क्या होती है? प्रोलैक्टिन ये क्या होती है? प्रोलैक्टिन एक हार्मोन होती है जो कि किस समय ये रिलीज होती है, तो ये पार्चुरेशन लैक्टेशनल के समय होता है और ये सिंथेसिस कराती है। तो ये क्वेश्चन बी ऑप्शन ही सही है, पार्चुरेशन चाइल्ड बर्थ को कहते हैं, जो कि सही नहीं मिलाया गया। कोलेस्ट्रम आईजीए है। कोलेस्ट्रम क्या होता है? कोलेस्ट्रम एक कोलेस्ट्रम जो होती है ये मिल्क प्रोड्यूस मिल्क प्रोड्यूस होता है जब इनिशियल फ्यू डेज लैक्टेशन के कुछ कुछ दिन तक जब जो दूध प्रोड्यूस होता है उसी को कोलेस्ट्रम कहते हैं, जिसमें सेवरल एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती प्रेजेंट होती है, जिसको आईजीए भी, आईजीए एक हीमोग्लोबिन ए प्रेजेंट होती है, तो कोलेस्ट्रम ही प्रेजेंट होती है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 116।
वाटर पोटेंशियल फॉर ये क्या सॉल्यूशन एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब पर एक विलयन के लिए जल विभव कितना होता है? तो वन सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, इक्वल टू सोल्यूट पोटेंशियल के बराबर होता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Next question number 117, appearance of about 62% of parental type in dihybrid cross is due to the presence of gene on. एक डाईहाइब्रिड क्रॉस में बासठ परसेंट पूर्वजीय प्रकारों का प्रकीकरण पर जीन की उपस्थिति के कारण होता है। किस उपस्थिति के कारण होता है? तो 117 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर हम लोग कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी डायरेक्ट सही होगा। इसमें सेम क्रोमोसोम कह रहा है, इसमें भी सेम, इसमें कह रहा है सी ऑप्शन डिफरेंट क्रोमोसोम और डी ऑप्शन में कह रहा है distantly on same chromosome on different chromosome. समान गुणसूत्र या भिन्न गुणसूत्र पर दूर के होने की वजह से इसमें बासठ percent parental type of dihybrid cross में अपीयरेंस होने लगते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर कौन सा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number important question है, non motile spore and gametes are found in the members of. गतिहीन बीजाणु और युग्मक के सदस्यों में पाए जाते हैं। किस सदस्यों में पाए जाते हैं? गतिहीन मतलब जो गति ना कर सकें स्पोर, वो पाए जाते हैं। First option Rhodophyceae, B option Chlorophyceae और C option Phaeophyceae means brown algae और डी फाइ डी ऑप्शन साइनोफाइसी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, 118 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। रोडोफाइसी जो एल्गी होते हैं इसमें non motile spore gamete present होते हैं, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number 119, during DNA replication for the polymerization DNA nucleotides energy is produced by. DNA प्रतिलिपिकरण के दौरान डीएनए न्यूक्लियोटाइड बहुलीकरण के लिए ऊर्जा द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। किसके किसके द्वारा उपलब्ध कराई जाती है? तो 119 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? आरएनए न्यूक्लियोटाइड फर्स्ट ऑप्शन दे रहा है, बी ऑप्शन डीएनए न्यूक्लियोटाइड और सी ऑप्शन डीएनए पॉलीमरेज और डी ऑप्शन एटीपीएज। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही इसमें हो जाएगा? इसमें ऑप्शन नंबर 119 में ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, DNA nucleotides. Next question number, diplontic life cycle found in. Diplontic life cycle किसमें पाया जाता है? तो वो होती है फियोफाइसी एल्गी होती है। तो फियोफाइसी एल्गी और फर्स्ट ऑप्शन में पॉलीसिफोनिया और इक्टोकार्पस और क्लेमाइडोमोनास दिया गया और डी ऑप्शन फ्यूकस दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही हो जाएगा। फ्यूकस में डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल फाउंड पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया और पूछे जाने के चांस भी हैं। ये देख लीजिएगा आप, एनसीईआरटी चेक कर लीजिए, उसमें डिप्लॉन्टिक और हेप्लॉन्टिक और हेटरो हेटरो हेप्लोडिप्लॉन्टिक देख लीजिए, तीनों के एग्जाम्पल आप लोग जरूर करके जाइएगा। डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें पाई जाती है, हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल और हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल किसमें पाई जाती है। Next question number 121, colour blindness is a allosomes recessive gene Gene disorder. Human male are more susceptible to his disease because. कह रहा रंग अंधता मतलब कलर ब्लाइंडनेस एलोसोम्स सुप्त जीन विकार है। मानव नर में यह होने की संभावना अधिक होती है क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस जो एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज होती है, तो इसीलिए 121 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डायरेक्ट हम लोग सी टिक करेंगे। Allele controlling normal colour vision in located on X chromosome which is single in male. तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सामान्य रंग दृश्यता को नियंत्रित करने वाला एवं विकल्पी यक्स गुणसूत्र पर होता है जो पुरुषों में एक ही होता है। तो रंग अंधता कलर ब्लाइंडनेस एलोसोम सुप्त जीन विकार है। मानव नर में यह होने की संभावना अधिक होती है क्योंकि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है identify the wrong statement from the following. कह रहा है इसमें से कौन सा गलत स्टेटमेंट दिया गया है, तो ये 122 का हम लोग देख लेंगे। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि क्या देखना, रॉन्ग स्टेटमेंट, गलत statement. First option snails and fish go into aestivation, मतलब एस्टिवेशन में चली जाती हैं। कब एस्टिवेशन? गर्मी के समय में एस्टिवेशन में चले जाती हैं। किस लिए? समर को, गर्मी को अवॉइड करने के लिए, तो ये ऑप्शन तो सही है। B option zooplankton species in lakes and ponds enter in diapause, diapause में चली जाती हैं जू प्लैंकटन गर्मी के सीजन में। और C option small animals have larger surface area area relative to their volume. जो स्मॉल एनिमल्स होते हैं छोटे, जैसे श्रयू होते हैं, पक्षी एक होती है श्रयू, तो ये स्मॉल एनिमल हैं, इसके लार्ज सरफेस एरिया है वॉल्यूम के रिस्पेक्ट में। Therefore smaller animal are rare in polar region, तो ये भी ऑप्शन सही है। डी ऑप्शन कह रहा है ठीक thick cuticle and stomata in deep pits. जो स्टोमेटा होते हैं कुछ पौधों में जलीय स्थिति से अनुकूलन स्वास्थ्य, मोटी चमड़ी और गहराई में स्टोमेटा पाए जाते हैं, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि ये किसकी बात कर रहा है, ये हाइड्रोफिटिक एडाप्टेशन की बात कर रहा है जो पानी में होते हैं, तो ये थिक क्यूटिकल नहीं होती है, ना ही स्टोमेटा उनके पिट्स गड्ढे में धंसे होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी गलत है, इसलिए सही हो जाएगा क्योंकि रॉन्ग स्टेटमेंट ही पूछ रहा है। Next question number 123, which of the following is not a characteristic of P B R 322। P B R 322 के रिस्पेक्ट में हम लोग को ये स्टेटमेंट देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है। तो first option origin of replication, P B R क्या होता है, पी बी आर 322 एक वेक्टर होता है, तो ये आप लोग देख लीजिएगा, ये, ये भी देख लीजिए, कभी-कभी यही देता है और कहता है पी बी आर 322 क्या है, एक वेक्टर है। First option origin of replication होती है, बी ऑप्शन सेलेक्टेबल मार्कर भी इसमें प्रेजेंट होते हैं, और C multiple recognition site for a restriction endonuclease, और D option rope coats for a protein for the replication plasmid, तो ये गलत हो जाएगा। सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। रिकग्निशन साइट की बात कर रहा है, कह रहा है कि रिकग्निशन साइट मल्टीपल, अगर रिकग्निशन साइट जो होती है ये क्या यूज की जाती है, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम इसमें यूज किए जाते हैं। और ये प्रेजेंस आर मोर देन अगर वन रिकग्निशन साइट इसमें प्रेजेंट होगी तो ये वेक्टर विल जनरेट करता है, सेवरल फ्रेगमेंट जनरेट करने लगता है, जिससे कॉम्प्लिकेट हो जाती है, कॉम्प्लिकेट हो जाता है जीन क्लोनिंग में। इसीलिए सिंगल क्या चाहिए, इसीलिए वेक्टर में सिंगल रिकग्निशन साइट चाहिए for the commonly use restriction enzyme में। और इसमें कह रहा मल्टीपल रिकग्निशन साइट चाहिए, नहीं, गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी गलत है, ये गलत ही स्टेटमेंट पूछा भी है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। Next question number 124, foul odour secreted by some plant which attract. कुछ पादपों द्वारा गंदा बदबू स्रावित की जाती है को आकर्षित करने के लिए बीज को, फ्लाइज एंड बीटल्स को या बर्ड को, डी ऑप्शन मॉथ को। तो 124 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये फ्लाइज एंड बीटल्स को पॉलिनेशन के अट्रैक्ट करने के लिए इसमें ऑडोर ये सुगंध प्रोड्यूस करती हैं कोई कोई प्लांट, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number 125, which of the following is not silent feature of genetic code. निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिक कोड की विशेषता नहीं है? तो ये कह रहा first option codons are nearly universal, B option codons are degenerated होते हैं, और C option A A U G has dual function होता है, it is an initiator codon भी होते हैं, D option codons are ambiguous होता है। तो 125 का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। कोडान्स आर अनएम्बिगुअस होते हैं, अनएम्बिगुअस नॉन स्पेसिफाइक होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो कि गलत दिया गया है और इसमें गलत ही पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Next question number, this is the tallest flower. कौन सा इसमें टॉलेस्ट फ्लावर है? एक्का है, बी ऑप्शन एमार्फोफाइलस है या वैलिसनेरिया, डी ऑप्शन स्ट्रोबिलेंथस कुंथियानस है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा 126 का ऑप्शन नंबर हम लोग देखेंगे, बी ऑप्शन करेक्ट करेंगे। एमार्फोफाइलस जो होता है ये टॉलेस्ट फ्लावर होता है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। Next question number, the process in which the female gametes undergo development to form a new organism without fertilization is called. ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह रहा है। वह प्रक्रिया जिसमें मादा युग्मक बिना निषेचन के एक नया जीव बनाने के लिए विकास से गुजरती है क्या कहलाती है? तो 127 का ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए, पार्थिनोजेनेसिस सही हो जाएगा, पार्थिनोकार्पी नहीं होगा सही, पार्थिनोजेनेसिस, क्योंकि इसमें ऑर्गेनिज्म की बात कर रहा है ना कि फ्रूट की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। बिना फर्टिलाइजेशन के, विदाउट फर्टिलाइजेशन का अगर डेवलपमेंट हो जाता है किसका, फीमेल गैमीट्स का, तो वह प्रक्रिया जिसमें मादा युग्मक फीमेल गैमीट डेवलप हो जाए without fertilization, parthenogenesis, option number C correct हो जाएगा। Next question number 128 question number कह रहा है the outer layer of the blastocyst is called.
ब्लास्टोसिस्ट की बाहरी परत को क्या कहा जाता है? तो 128 का ऑप्शन नंबर हम लोग देखेंगे। फर्स्ट कह रहा है टोनोप्लास्ट, बी ऑप्शन ट्रोफोब्लास्ट और सी ऑप्शन कोरियान और डी ऑप्शन एमनियन। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ट्रोफोब्लास्ट कहते हैं ब्लास्टोसिस्ट की आउटर लेयर को, तो option number B option correct हो जाएगा। Next question number 129 number question, this is a natural method of contraception. Contraception का नेचुरल मेथड या गर्भ निरोधक का प्राकृतिक तरीका कौन सा होता है? पीरियोडिक एब्सटेंस होता है या यूज ऑफ डायाफ्राम्स या यूज ऑफ लिप्स लूप या डी ऑप्शन स्टेरिलाइजेशन। तो 129 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। पीरियोडिक एब्सटेंस जो होती है यह नेचुरल मेथड ऑफ कंट्रासेप्शन की होती है। 129 जो क्वेश्चन इसमें दिया गया है कह रहा है कि नेचुरल मेथड कंट्रासेप्शन, तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया? ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। पीरियोडिक एब्सटेंस कभी कभी इसका डे भी देता है कि कितने दिनों तक ये होता है, तो टेन टू आप लोग याद कर लीजिए, ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है टेन टू सेवनटीन डेज होती है। क्या होती है? पीरियोडिक समय समय पर संयम रखना चाहिए। टेन टू कितनी होती है? सेवनटीन डेज होती है। क्या ये समय समय पर संयम कितना डेज तक होता है? टेन टू पीरियोडिक एब्सटेंस जो होती है ten to seventeen D A wise होती है, डेज होती है टेन टू सेवनटीन डेज, ये भी ऑप्शन में देता है। और यह रिदम मेथड होता है, इसमें जो होता है इसमें क्या होता है, पीरियोडिक एब्सटेंस जी होती है, ये वन सच मेथड, ये एक ऐसा मेथड है जिसमें in which and in which the couples जो होते हैं, फीमेल्स और मेल्स जो होते हैं, अवॉइड करते हैं या फिर abstinence for coitus from day, इस डे को वो क्वाइटस मतलब प्रेगनेंसी अडॉप्ट करने के लिए ये क्या करते हैं, अवॉइड करते हैं। टेन टू फिफ्टीन डेज, ये, ये टेन टू सेवनटीन डेज जो दिया गया है, ये वीक जो दिया गया है फर्टाइल पीरियड होती है। कौन सी पीरियड होती है? F E R T I L E, fertile period कभी कभी पूछता है, P R P E R I O D, तो वो टेन टू सेवनटीन डेज होती है। Next question number one thirty, this is an example of codominance. Codominance का क्या एग्जाम्पल होता है? कोडोमिनेंस मीन्स होता है साथ साथ रहना, बट किसी को सप्रेस नहीं करना, किसी को हानि नहीं पहुंचाना, तो कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल हो जाता है flower colour in snapdragon, A option, B option height of pea plant और C option A B O blood group. तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ए बी ओ ब्लड ग्रुपिंग जो होती है ये कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल ही होती है। Next question number 131, Bacillus thuringiensis spores are mixed with water and spread to plant which show the action. They kill, first option they kill the mosquito visiting the plant, B option they act in the larva gut and kill them, they invade the fungi and kill them, they get rid of the aphid harming the crops. तो 131 का ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ये क्या करती हैं, वह लार्वा आंत में कार्य करते हैं और उन्हें मार देते हैं। They act in the larval gut and kill them, और उसको मार देते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
तो बेसिलस थुरिंजिएंसिस एक स्पोर और मिक्स बेसिलस थुरिंजिएंसिस बीजाणुओं को पानी में मिलाकर पौधों पर छिड़का जाता है, तब यह क्या क्रिया करता है? ये जो लार्वल गट होते हैं उनको किल मार देती है। Next question number, important question number है, कह रहा match the following and choose the correct option. First option Bacillus thuringiensis को मैच कराना, सेकंड को आरएनए इंटरफेरेंस को, और third option cry cry first AC, cry first AC का के साथ सेकंड बीबी रहती है। सेकंड बीबी मतलब कॉटन बुलवार्म रहती है। क्राई फर्स्ट एसी के साथ, फर्स्ट एसी के साथ कौन सी सेकंड बीबी रहेगी, और क्राई फर्स्ट ए बी के साथ कौन क्या रहेगा? तो इसमें देख लीजिए ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा। फर्स्ट का आप लोग बेसिलस थुरिंजिएंसिस को किससे मिलाएंगे? 132 का इसमें देख लीजिए बी ऑप्शन मिलाएंगे फर्स्ट से, बेसिलस थुरिंजिएंसिस को मिलाएंगे टोबैको वुडवार्म से मिलाएंगे, और इसमें इस कौन सा सेकंड वाले को मिलाएंगे सी ऑप्शन से मिलेडोगानी इंकोगिनसिया आरएनए इंटरफेरेंस को मिलाएंगे, और इसमें क्राई फर्स्ट एसी जीन को मिलाएंगे, कॉटन बुलवार्म से मिलाएंगे, cry first AC cotton bollworm, cotton bollworm को किससे मिलाएंगे? क्राई फर्स्ट ए की एसी के साथ कॉटन बुलवार्म, और क्राई फर्स्ट ए बी के साथ क्या मिलाएंगे? कार्न बोरर मिलाएंगे, कार्न बोरर, ये देख लीजिए फर्स्ट मिलाएंगे कार्न बोरर। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ऑप्शन नंबर इसमें सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, आप लोग ये देख लीजिएगा। बेसिलस थुरिंजिएंसिस को किससे मिलाए थे? टोबैको वुडवार्म से, और आरएनआई इंटरफेरेंस को मिलाए थे मिलेकोगानी इंकोगिनसिया से। Next question number, this was not the reason for the selection of Drosophila melanogaster for genetic experiment by Thomas Hunt Morgan. Thomas Hunt Morgan द्वारा आनुवंशिक प्रयोग में ड्रोसोफिला मेलानोगैस्टर के चयन का यह कारण नहीं था। क्या कारण कौन सा इसमें दिया गया? जो मेलानोगास्टर एक ड्रोसोफिला था वो सेलेक्ट किए थे कौन? थॉमस हंट मॉर्गन ने। तो क्या फीचर नहीं था? First option they complete their life cycle in about two weeks, इसलिए ये लिए थे ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर को क्योंकि इसकी लाइफ साइकिल बहुत कम होती है, तो टू वीक्स होती है, तो, तो इसीलिए ये लिए ही थे। और B option male and female flies are clearly diagnosable, मतलब नर और मादा मक्खियाँ स्पष्ट रूप से आप पहचान सकते हैं, इसीलिए लिए थे। C option their hereditary variation can be seen under low power microscope, come power के सूक्ष्मदर्शी के तहत उनकी आनुवंशिक भिन्नता देखी जा सकती है, इसलिए लिए थे। Only fixed number of variation bear, उनके केवल निश्चित संख्या में चित्र मतलब भिन्नताएं देखी गई थी, इसलिए लिए थे। ऑब्जर्व इन देम। तो कितना कौन क्वेश्चन नंबर 133 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी ही सही होगा। ये only fixed number, only fixed number की वजह से नहीं लिए थे, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। Next question number 134 number question important question है, कह रहा है identify the correct answer for the below given statement. कह रहा है हम लोग को करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, कौन सा इसमें स्टेटमेंट जो दिया गया है करेक्ट है।
स्टूडेंट ये क्वेश्चन एल्टीट्यूड के ऊपर है, मतलब हाइट के ऊपर है। तो identify correct answer for the following below, मतलब गिवन स्टेटमेंट, जो स्टेटमेंट दिया गया करेक्ट स्टेटमेंट देखना है, तो फर्स्ट और बी दिया गया है। और फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है बी एक्सपीरियंस, मतलब नोजिया एंड फैटिग, मतलब आपको अधिक ऊंचाई हाई एल्टीट्यूड पर अगर आप जाएंगे, ऊंचाई पहाड़ों पे जाएंगे तो अधिक ऊंचाई पर जाने पे आपको क्या जी मचलाना जिसको कहते हैं, नाजिया एंड फैटिग, थकावट महसूस होने लगेगा। बी क्या कह रहा है, इसका एक्सप्लेन कर रहा है कि नहीं। दिस इज बिकॉज, क्योंकि यह किस लिए होता है, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। तो जैसे जैसे आप, आप ऊपर जाएंगे वहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो डाउन होता जाएगा। तो ये तो बी ऑप्शन तो सही है और बी ए को एक्सप्लेन भी कर रहा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। Both A and B are true and B is correct explanation of A. तो अगर करेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है तो आप ऑप्शन नंबर ए सही लगाएंगे। ये एम्स में पहले असर्शन रीजन के क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जाते थे, लेकिन ऐसे क्वेश्चन अब इस समय पूछे जा, जाते हैं, नर्सिंग में भी पूछे जाते हैं। तो आप लोग ये क्वेश्चन एकदम क्लियर कर लीजिएगा। स्टूडेंट हम लोग, आप लोग स्टूडेंट वीडियो को ज़रूर शेयर करें और सब्सक्राइब नंबर ज़रूर इंक्रीज कराएं, तेज़ी से आप लोग इंक्रीज, इंक्रीज कराएं। पर डे अपने स्टूडेंट, अपने व्हाट्सएप ग्रुप और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें, अधिक से अधिक शेयर करें। स्टूडेंट आप लोग को मेरे चैनल पे जल्द से जल्द सब्सक्राइब नंबर इंक्रीज करवाएं। स्टूडेंट जिस भी स्टूडेंट को कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, ग्रुप का नंबर, वहां से आप ज्वाइन करके कुछ भी पूछ सकते हैं। स्टूडेंट आप लोग चैनल, आप लोग चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के क्वेश्चन देख सकते हैं, उसमें प्लेलिस्ट में है, तो प्लेलिस्ट की सारी वीडियो देख के तभी आप BHU Bsc nursing 27 सितंबर को जाइएगा, क्योंकि वो जो इंड गेम वाली सीरीज़ की पहले वीडियो में बनाया था जब शुरू किया था चैनल, थोड़ा स्लो पढ़ाया था लेकिन अच्छे क्वेश्चन उसमें कराए थे, तो आप लोग वो सीरीज़ ज़रूर देख के जाइएगा। कोई भी वीडियो आप मिस नहीं करिएगा, 2-3 बार ज़रूर देख के जाइएगा। क्वेश्चन बायोलॉजी में आप अधिक से अधिक सही करेंगे, मेरी गारंटी है। तो स्टूडेंट हम लोग चलिए नेक्स्ट वीडियो में अभी इसी के चौंतीस नंबर, एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। वीडियो बड़ा हो जा रहा है इसीलिए अभी के इसकी बाद जस्ट क्वेश्चन नंबर 135 शुरू करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए स्टूडेंट हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you students.